सबसे पहले मेरे पास अलवेरा जेल है, एक चमच अलवेरा जेल का लूँगी, आपके पास अगर फेश प्लांट का अलवेरा जेल हो तो बहुत जबरदस चीज है, अब next ingredient हमारा है रोज वाटर यानी गुलाब का रग, लेकिन यह optional है, अगर आप ग्लिस्रिंग का इस्तमाल क इस्तमाल करें, मैं यहाँ पे ग्लिस्रिंग का इस्तमाल करूंगी, सट्डियो में यह बहुत अची चीज है, ताकि हमारी स्किन ड्राय भी नहीं हो, यहाँ पे आदा चमच इसमे ग्लिस्रिंग का एकन है, next हमने इसमे मिलाना है शेहद, आदा ही जमच आपने इसमे शेहद सबी जानता है कि मॉस्टराइजिंग के लिए शायद सेची चीज कोई भी नहीं है, अब इसमे एक चुट्टी मिलाएंगे हल्दी की, जब तक इसमे एक चुट्टी मिलाएंगे हो, बताते जाओं कि इसमे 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 आपकी स्किन यलो नहीं होगी, अगर इनके इसमे एक चमच आपने लिमू का रस मिलाने, और यह मारे तमाम इंग्रेडियंट्स के अंदर मुझूद होता है, इन तमाम को उच्छी तरह से मिक्स करेंगे, जब तक में मिक्स करूंगी, आप तमाम फ्रेंड से रिक्वेस्ट करूंगी, जो पहली दख चैनल के लिए और अज़र वह सुरक नहीं है, आप पाले से सबस्क्राइब कर चुक्याद बहुत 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 शुक्रिया, आप इसको अची तरह से मिक्स करना है ताकि एक जल की शेकल में आज़ेगो, अगर यह आपको बहुत ज्यादा पतला लगे तो आप इसमें एक चमच आलवेरा जल और भी मिला सकते हैं लेकिन इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी ही हो तो ज्यादा पाइदे मन है, अब साथ में आपको जब तक यह मिक्स हो रही है, आपको इसके प्वाइब बताते हैं कि अगर आपके चेरे पर रिंकल्स हैं उसको भी खतम करेगी, और डाप स्पोर्स है जिनके चेरे पर यह उसको भी रिमूव करेगी, आप बताते हैं कि इसको इसको इस्तमाल किस तरीके से करना है, और साथ में ये कि आप इसको प्रिच के अंदर 10 तक स्टोर कर सकते हैं, और प्रिच से बाहर आप इस रूम संप्रेटर पर 5-7 दख सकते हैं, आपने इस तरीक अगर आपको जागा सकती है, आप इसको सलसल नहीं रख सकते हैं, 15 में चेहरे के उपर 5-7 तरीके से अपने हाथ, पाओ, पाओ, चेहरे, गर्ज़टर पर जहां भी इसको अप्लाइ करना चाते हैं, इसको लगा कि उसके बाद नीम गरम पाने के साथ वाश कर देगे, क्यों अपिदेश आप स्क journalism कर देगा वाश को अपर हो स्की कि आपकी मट्र। डीए हो स्की आपहरे आप हीं अभी तरना अभी यह से चान फोय पर किपाद जेगा के साथ पादारचका में रिंजों नहीं रिंख कि आउड कर देगारि के चान फोब बैक कर यो सच्法 में सब आज के लेसन में आपको यह कहना चाहेंगे कि तरफ जितना उंचा होगा उसका साया उतना ही छोटा होगा इसलिए उंचा बनने की बजाए कोशिश टेरिये के बड़ा बनिये उमीद करते हुए इस छोटे से लेसन से आपने बहुत कुछ सिखा होगा और आपके मजीद दुआओं की और सुपोर्ट की मुझे जरूरत है उमीद करते हुए कि आप लोग मेरी वार्दा के लिए भी दुआ करेंगे मेरे लिए हमारी फामजी के लिए अपने वाले दायन से है तर तुम सिखती का भी चाल रिख देगा इतनी मेहने से वीडियो बनाई है एक लाइप तो बनता है न और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुआ में दुआरा कैसे ढूनेंगे तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब पर लिजिए और इस बैल के आइकन को क्लिक कर दीजिए इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियोस आपनेजिए